स्वागत है आपका मित्र। हमारे विद्वानों द्वारा यह कहा गया है कि ब्रह्मचर्य में जो आनंद है वो दुनिया के किसी काम में नहीं है, क्योंकि जब आप ब्रह्म की दिनचर्या को अपनाते हैं, अपने आप को ईश्वर की भक्ति में समर्पित करते हैं, तो आपका मन पवित्र होता जाता है। बुरे विचार, नेगेटिव ख्याल आपके मन के पास भी नहीं भटक पाते हैं। और फिर एक ऐसी यात्रा की शुरुआत होती है जहां पर आप हमेशा आनंद में होते हैं, क्योंकि वो जो खुशी है वो आपके भीतर से आ रही होती है और उस अवस्था को आपसे कोई नहीं छीन पाता दोस्त। कोई आएगा आपकी जिंदगी में और आप खुश नहीं हो जाते ज्यादा, कोई चला जाता है तो आप दुखी नहीं होते हैं। दोनों चीजें जुड़ी हुई हैं। यानी खुश रहने की जो चाबी है वो हमेशा आपके पास होती है। इस महान तपस्या में आनंद के दरवाजे खुलते हैं, क्योंकि एक व्यक्ति अपने बारे में जानने लगता है और उसे एहसास होता है कि यही सब कुछ है जो मेरे लिए जानने को है। आप हमेशा अच्छी संगति में रहते हैं, अगर वो ना मिले तो आप अकेले रहते हैं। आपकी जिंदगी में कुछ नियम हैं और उन नियमों को आप मानते हैं हर दिन, और जैसे जैसे आप इनका पालन करते जाते हैं आप अपने बारे में अच्छा सोचने लगते हैं। कोई भी विचार आपकी मेंटल स्टेट को डिस्टर्ब नहीं कर पाता, क्योंकि आप जानते हो विचार कैसे काम करते हैं। आते हैं, चले जाते हैं, बादल की तरह है, लहर की तरह है। लेकिन जो आपका मेंटल पीस है वो कांस्टेंट है। वैसे तो ब्रह्मचर्य की शुरुआत बहुत छोटी उम्र से हो जाती है, जब आप 10 साल के होते हैं तब से। उतनी छोटी उम्र से अगर आपके भीतर डिसिप्लिन आने लग जाए और आप आत्मनिर्भर भी हो जाते हैं तो सोचिए आप किसी पर डिपेंड नहीं है दोस्त, कोई आपको डिसअपॉइंट भी नहीं कर पाता। देखना आप जैसे जैसे आपके दिन बढ़ते जाएंगे ब्रह्मचर्य में, आपकी जो दिनचर्या है ना वो भी ऑर्गेनाइज्ड हो जाएगी। आप देखोगे ये चीज होते हुए कि आप टाइम को बेहतर तरीके से मैनेज कर पा रहे हैं, जिंदगी अच्छी चल रही होगी आपकी, क्योंकि आप समय की कद्र कर रहे होंगे। अगर आपने ख्याल किया हो कि अगर आपके भीतर कोई नया आइडिया आ जाता है, कुछ क्रिएटिविटी बढ़ जाती है आपकी, तो अच्छा महसूस होता है ना। यही चीज आपसे कहना चाहता हूं, जब आप ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे होते हैं आप अकेले रहना पसंद करते हैं, और जब आप अकेले रहते हैं तो ये सोर्स बन जाता है ग्रेट आइडियाज का। निकोला टेस्ला भी कहते हैं कि बड़े आविष्कार के पीछे थोड़ा सा अकेलापन जरूरी है। आपको एक बारीकी चाहिए होती है, फोकस चाहिए होता है, तो ये आपको मिलता है जब आप अकेले होते हैं। अकेले हैं, ताकत बना दें इसे अपनी। सोशल लाइफ को लेकर भी आप बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेंट हो जाते हैं। कुछ खास लोगों को ही आप अपनी लाइफ में आने का मौका देते हैं जो आपके ही जैसे लक्ष्य को लेकर सीरियस हैं। दोस्ती भी करते हैं तो मजबूती के साथ अच्छे इंसान से। सोच कर देखें, आप मेहनत कर रहे हैं, साथ में कोई भी गलत विचार, कोई भी गलत काम आप नहीं करते। और जब आप सोने जाएंगे रात में, आपको मालूम होता है कि मैंने कोई गलती नहीं की है।
ऑनेस्ट रहा हूं अपने आप से। आत्मन को भी यह मालूम होता है, वो जो सुकून मिलता है वो शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। एक बार, बस एक बार ही सही, इसको महसूस करके देखें और आप बोलेंगे कि ब्रह्मचर्य वरदान है। यही है असली मजा। मित्र, हम आपका स्वागत करते हैं एक साल ब्रह्मचर्य चैलेंज के लिए। उसका हर दिन का अपडेट आपको मिलता रहेगा हमारे telegram चैनल पर, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। कोई दिक्कत आए तो वहां पर आप Illuminati Show लिखकर सर्च भी करेंगे तो आपको मिल जाएगा। आज इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।